नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों H P L T TET की जो ये टेस्ट सीरीज़ हमारी चली है और इसमें आज हम डिस्कस करने वाले हैं नेक्स्ट जो थर्टी फर्स्ट के बाद के जितने भी क्वेश्चंस हैं उनको हम आज देखेंगे। तो चलिए बिना देर किए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को और देखते हैं कि किस तरीके के प्रश्न जो हैं इसमें रखे गए हैं। और इससे पहले हमने पहले के जो थर्टी क्वेश्चंस थे, जो Lt tet की ओल्ड सीरीज़ ये चली है, इसमें अगर आपने अभी तक उनको नहीं देखा है तो एक बार आप उनको भी चेक कर सकते हैं। तो वहाँ पर हमने उन थर्टी क्वेश्चन से लगभग लगभग हंड्रेड के आसपास और क्वेश्चन बनाने की कोशिश की है, तो आप उनको भी एक बार चेक कर सकते हैं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, क्योंकि इस तरीके से हम आपके लिए बेहतर कंटेंट लाते रहते हैं। और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, तो ताकि आपको हमारी हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन समय पर मिलती रहे। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस लेक्चर की। तो सबसे पहले यहाँ पर पहला प्रश्न देखते हैं। आज जितने जो यहाँ पर प्रश्न रखे गए हैं, देखिए प्रारंभिक जो प्रश्न है इसमें व्याकरण का भाग भी रहता है। आप सब लोग जानते ही हैं कि व्याकरण के कुछ एक प्रश्न इसमें रहते हैं। कई बार ये रेशियो थोड़ा सा बढ़ जाता है, कई बार थोड़ा सा घट जाता है। तो मैक्सिमम थर्टी प्रश्न क्वेश्चन जो रहेंगे वो रहेंगे आपके व्याकरण से संबंधित, लेकिन ऑलमोस्ट जो आप ये मान के चलिए कि ज़्यादातर जो एज आपको किससे मिलेगा वो लिटरेचर से ही मिलेगा। तो व्याकरण जो है वो सामान्य सा व्याकरण ही इसमें होगा, कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है, बहुत ही आसान सी चीज़ें। देखिए संज्ञा से पूछा गया है यहाँ पर कि हिमालय शब्द में कौन सी संज्ञा है। तो देखिए हिमालय पर्टिकुलर एक व्यक्ति है, व्यक्तिवाचक। व्यक्ति से मतलब यहाँ पर आपको व्यक्ति से नहीं लेना है कि कोई इंसान है, व्यक्तिवाचक जैसे आपका कोई और चीज़ हम कह सकते हैं, देखिए पर्वत हम बोलते हैं तो वो एक जाति है उसकी। जैसे नदी है, नदी जाति है, नदी में हम गंगा और यमुना को अगर करेंगे तो वो व्यक्तिवाचक हो जाएंगे। तो इस तरीके से आपने याद रखना है कि जो आपका व्यक्तिवाचक और जो आपका जातिवाचक में क्या अंतर होता है। भाव में जहाँ पर किसी भाव वगैरह को बताया गया हो और दूसरा समूह में जैसे कक्षा क्लास वगैरह आपकी होती है, जैसे सभा होती है, उसको हम समूहवाचक संज्ञा के अंतर्गत रखते हैं। और संज्ञा के कितने भेद माने जाते हैं, मुख्यतः इसके पांच भेद माने जाते हैं। तो ये चीज़ भी आपको थोड़ी बहुत ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर सर्वनाम से पूछा गया है। देखिए पुरुषवाचक सर्वनाम कौन सा है। तो पुरुषवाचक सर्वनाम इसमें से कौन सा नहीं है पूछा गया है, सॉरी। तो यहाँ पर पुरुषवाचक सर्वनाम में भी आपको मध्यम पुरुष, उत्तम पुरुष और जो आपका प्रथम पुरुष, इस तरीके से आते हैं। तीन तरीके से हम इसको बांटते हैं। लेकिन यहाँ पर हमें याद क्या रखना था कि यहाँ पर हम, आप, तुम, ये जो चीज़ें आती हैं ये किस में आते हैं, पुरुषवाचक सर्वनाम में आते हैं। तो सिंपल सी बात आपको यहाँ पर याद रखना था, ठीक है। एंड दूसरी तरफ यहाँ पर जो कौन है देखिए, ये जो सर्वनाम है ये किस तरीके का है, ये आता है आपका प्रश्नवाचक सर्वनाम। मतलब प्रश्न करने के लिए जिन सर्वनामों का उपयोग होता है उन्हें ही हम क्या कहते हैं, प्रश्नवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे आपका कौन है, क्या है, ठीक है, ऐसे आप इसको याद रखेंगे। सिंपली आपको ऐसे यहाँ पर याद रखना है। जबकि जो आप है देखिए ये किस तरीके का है, निजवाचक सर्वनाम है, इसको आपने याद रखना है यहाँ पर, निजवाचक सर्वनाम, ठीक है। सिंपली इसको आपने ध्यान रखना था यहाँ पर, ठीक है। आपका मतलब क्या होता है कि जैसे हम कहते हैं कि यह काम मैं स्वयं कर लूँगा या आप ही कर लूँगा, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये निजवाचक सर्वनाम हो जाएगा। लेकिन दूसरी तरफ अगर हम देखें कि जो आपका पुरुषवाचक में भी इसका प्रयोग होता रहता है, ठीक है, तो ये चीज़ भी आपको यहाँ ध्यान रखनी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर देखिए एक बार विपरीतार्थक शब्द, तो विपरीतार्थक देखिए ये बहुत सिंपल सी चीज़ें हैं, इनको आपको मैक्सिमम टाइम जो व्याकरण वाला पोर्शन है मैं समझता हूँ कि ये आपको पढ़ाने से नहीं आएगा, ये आपको खुद जितना हम इसको पढ़ते रहेंगे उतना ज़्यादा ये हमें आता है। जैसे आपका विपरीतार्थक शब्द हो गए, समानार्थक शब्द हो गए, है ना, इसके अलावा संज्ञा सर्वनाम, ये कॉमन सी चीज़ें हैं जो आप बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, तो ये चीज़ें हमें पता होनी चाहिए। तो अनिवार्य होता है आपका एक तरीके से ज़रूरी, तो इसका मतलब वैकल्पिक, आपने एग्ज़ाम में देखा होगा इस तरीके पूछा जाता है कि कुछ एक वैकल्पिक प्रश्न होते हैं, कुछ एक अनिवार्य होते हैं जो आपको करने ही करने होते हैं। तो कहीं पर आपको विकल्प भी दिए रहते हैं कि इसमें से आपको ये चीज़ रखनी है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, इसका वैकल्पिक हो जाएगा। जैसे आवश्यक होगा तो उसका अनावश्यक होना था, ठीक है, तो ये चीज़ ध्यान रखनी है। निरर्थक शब्दों के मेल से बने हुए शब्द युगम बतलाएं, तो यहाँ पर उबड़ खाबड़ है, देखिए उबड़ खाबड़ से आपको सिंपल याद रखना है कि इनका कोई भी अर्थ नहीं निकलता है। अन्न जल दोनों सार्थक शब्द है, देखिए भूत और प्रेत दोनों सार्थक है, यहाँ पर आस और पास ये भी क्या है, दोनों ही सार्थक है। तो इसलिए यहाँ पर जो ऊबड़ खाबड़ है इससे हमें कोई ऐसा निश्चित अर्थ नहीं मिलता अगर हम इसको अलग अलग करते हैं तो। तो इसलिए आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, देखना कि आपको ये जो शब्द भेद है ये भी थोड़ा बहुत आना चाहिए। विपरीतार्थक हो, समानार्थक हो, निरर्थक हो, सार्थक हो, किसी भी प्रकार के शब्द अगर आपको पूछे जाते हैं तो उसके लिए आपको तैयार रहना है। तो यहाँ पर सामान्य सा प्रश्न पूछा गया है, देखिए वर्ण व्यवस्था से, तो हिंदी की जो वर्ण व्यवस्था है वो शुरुआती चैप्टर होता है हमारा व्याकरण में। हालांकि अगर आप हमारी लाइव क्लासेस के साथ जुड़ना चाहते हैं तो आप भी जुड़ सकते हैं। अगर आप हमारे रिकॉर्डेड लेक्चर्स लेना चाहते हैं, बाय करना चाहते हैं, तो वन थाउजेंड में आपको पूरा कोर्स मिल रहा है, जिसमें आपको टेस्ट सीरीज भी मिलेगी और पीडीएफ भी मिलेगी, तो आप वो भी बाय कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर आपको देखिए देखिए क्या बताया गया है कि ट वर्ग के अंत में, तो सिंपल सा आपको देखना था ट ठ ड ढ है ना, ये वाला, ठीक है। तो ये वाला आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। और ये जितनी भी तीनों चीज़ें हैं देखिए इनको हम क्या कहेंगे, नासिक्य ध्वनियाँ कहेंगे। तो सिंपल सी चीज़ आपको ऐसे ये याद रखनी है, है ना। जबकि ये जो ढ के नीचे यहाँ पर बिंदी लगी है देखिए इसको हम नुक्ता कहेंगे। नुक्ता के साथ साथ हम इसका उच्चारण भी इसका बदल जाएगा, तो दो तरीके से देखना ये ये जो आपका द्विगुण व्यंजन है या फिर हम इसको उत्क्षिप्त व्यंजन भी कहते हैं। जबकि ये जो ढ है ये हमारा स्पर्श व्यंजन के अंतर्गत ही आता है, ट वर्ग का तृतीय वर्ण ट ठ ड ढ चतुर्थ सॉरी।
ठीक है, तो ये चीज़ आपको यहाँ पर याद रखनी है। देखना आसान सा प्रश्न है ये वाला भी। नेक्स्ट है, व्यंजन के साथ स्वर का जो रूप मिला मिलता है उसे क्या कहते हैं। देखिए यहाँ पर ये सिंपल सा बोल रहा है कि व्यंजन के साथ जो स्वर का रूप मिलता है उसे क्या कहते हैं। तो मतलब यहाँ पर हम देखते हैं कि मात्रा ही लगी होती है, जो स्वर की मात्रा होती है उसकी वजह से ही क्या रहता है वो आ, अपना व्यंजन बनता है। तो यहाँ पर आपको याद रखना है कि उसको हम क्या कहते हैं, मात्रा कहते हैं। तो सिंपल सा प्रश्न है ये वाला भी। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पर, देखिए उच्चारण के आधार पर व्यंजनों का वर्गीकरण कितना है। तो देखिए जैसे हम उच्चारण देखते हैं ना कि जैसे कोई कंठ है, कोई तालु है, कोई मूर्धा है, कोई दंतोष्ठ है, कोई ओष्ठ है, तो इस तरीके से कुल मिला के ये संख्या कितनी बनती है, नौ बनती है। तो इनको आपने याद रखना है। जैसे सबसे पहले आपका कंठ आएगा, उसके बाद आपका ताल, तालु आ जाएगा, उसके बाद मूर्धा आ जाएगा, फिर आपका दंत आएगा, फिर आपका ओष्ठ आएगा आएगा। तो पांच ये हो गया। फिर कुछ एक कंठोष्ठ्य होंगी, कुछ एक दंतोष्ठ्य होंगी, सात वो हो गई, फिर कंठ तालव्य होगी, आठ होगी, है ना। एक चीज़ और रहती है इसमें नासिक्य, ठीक है। तो ये आपको क्या याद रखना है कि नौ तरीके से आप इसका वर्गीकरण कर सकते हैं। तो इन चीज़ों को आपने याद रखना है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये पुराने पेपर में पूछे गए, देखिए, और यही लेवल आपका पेपर में रहने वाला है, तो कोई भी ज़्यादा मुश्किल चीज़ आपको नहीं पूछी जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, एक एक का शुद्ध संधि विच्छेद बताएं। तो देखिए एक एक, पहले तो आपको ये याद रखना है कि इसमें संधि कौन सी है, इसमें आपकी जो वृद्धि संधि है, जो स्वर संधि का एक भेद माना जाता है, देखना वृद्धि। तो यहाँ पर वृद्धि कैसे पहचाना हमने, तो सिंपली आपको याद रखना है, देखना इसमें क्या हुआ है। इसमें आपको याद रखना है कि इसके ऊपर देखिए यहाँ पर कितनी मात्राएं लगी हैं, दो मात्राएं लगी हैं एक एक में, ठीक है। तो जहाँ पर भी मान समझिए ऐ की मात्रा हो या औ की मात्रा हो, तो समझ लीजिए वहाँ पर क्या आपका वृद्धि संधि ही है। तो पहली चीज़ तो आपको ये याद रखना। फिर ये कह रहा है कि इसका शुद्ध संधि विच्छेद क्या होगा। देखिए इसका मतलब क्या है वृद्धि संधि में कि आपके अ के बाद यदि क्या आए, ए आए तो ए हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल देखिए अ के बाद ये बोल रहा है ए आ जाए तो क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। अ के बाद यदि ओ हो जाए तो इसका क्या हो जाएगा, औ हो जाएगा। अब यहाँ पर चाहे ऐ हो चाहे यहाँ पर औ हो, आगे क्या रहेगा, आगे ऐसा ही रहेगा, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पर आपको याद रखनी है। देखना चाहे ऐ आए चाहे ए आए, आगे क्या रहेगा, आगे जो है आपका ऐ और औ ही बनेगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर देखिए क्या चीज़ है, एक क में क्या छुपा हुआ है, अ छुपा हुआ है। क्यों? क्योंकि प्रत्येक व्यंजन क्या है, स्वर की सहायता से बोले जाते हैं। तो क में क्या है, अ छुपा हुआ है, और आगे क्या है, ए है। अ plus A is equal to क्या हो गया यहाँ पर, ए हो गया। तो इसका मतलब क्या हो गया यहाँ पर, एक एक हो गया, समझिए, ठीक है। यहाँ पर बाकियों में आपको देखिए यहाँ पर विसर्गें लगी है तो विसर्गें तो नहीं होंगी, ठीक है, विसर्ग संधि थोड़ी ना है ये, ये हमारी स्वर संधि है। तो स्वर संधि में क्या मिलेगा आपका, स्वर ही मिलेगा। तो यहाँ पर ये कैसे बनता है, ये पूरा इसके लिए नियम रहता है एक, उसको हम आगे देखेंगे जब आप लाइव क्लासेस में जानेंगे। हालांकि इसके ऊपर भी हमने वीडियोस बनाई हुई है संधि के ऊपर, तो आप चाहें तो देख सकते हैं। ये टीचमिंट की वीडियो ही हमने यूट्यूब में अपलोड किया है, तो वहाँ से भी आप इसको देख सकते हैं। तो यहाँ पर सिंपल सा प्रश्न था ये, इसको भी आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए निम्न में से शुद्ध रूप छांटें। हालांकि यहाँ पर श्रृंगार भी गलत है, वैसे इसमें वर्तनी देखिए अभी तक हमारी मोबाइल या लैपटॉप की टेक्नोलॉजी भी इतनी ज़्यादा आगे एडवांस नहीं है कि हम श्रृंगार को सही तरीके से लिख सकें। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि श्रृंगार इस तरीके से लिखा जाता है, यहाँ पर ये एक ही रहती है, दो इसमें नहीं होंगी। कई बार ऐसे लिखा होता है दो, तो ये दूसरा जो है वो नहीं रहेगा, देखना यहाँ पर खाली सिंपल ये रहेगा सिंगल, ठीक है। तो ये आपको सही करना है, बाकी आपको ऐसे इसको नहीं करना है। रुचि में आपको ध्यान कैसे रखना है कि छोटी ई की मात्रा रहेगी। प्यासा, प्यासा तो आप सब लोग जानते ही हैं कैसे लिखते हैं, सामाजिक होता है, सामाजिक नहीं होता, ठीक है। तो शुद्ध वर्तनी ये जितना ज़्यादा हम इसको लिखेंगे, जितना ज़्यादा हम इसको उच्चारित करेंगे, वैसे ही हमारी शुद्ध वर्तनी बनती है। और बहुत सारे लोग कहते हैं कि व्याकरण के लिए पढ़ा दीजिए, तो व्याकरण देखिए सबसे ज़्यादा मैं समझता हूँ कि आप खुद से ही इसको प्रैक्टिस से ही सीख सकते हैं। आपको विपरीतार्थक शब्द कैसे कोई पढ़ा सकता है, आपको जो है समानार्थक शब्द कैसे पढ़ा सकता है, वो तो याद ही रखने पड़ेंगे, उसके लिए कोई और दूसरा चारा हो ही नहीं सकता। तो जितना ज़्यादा हम इसको खुद पढ़ सकते हैं उतना ही आपको ये ध्यान रखना है। कुछ एक चीज़ें हैं जैसे संधि, समास, ये थोड़ा बहुत आपको बताया जा सकता है, बाकी संज्ञा, सर्वनाम और ये विपरीतार्थक शब्द, विलोम शब्द, शब्द भेद, ये सब आपको ऑलरेडी खुद ब खुद ही पता होते हैं। अनेक शब्दों के लिए एक शब्द याद करने पड़ेंगे, मुहावरों, लोकोक्तियों को आपको खुद ही याद रखना पड़ेगा। तो मतलब व्याकरण कभी भी आप ये नहीं कह सकते कि वो आपको पढ़ के आएगा, वो आपको स्वयं से याद रखने से आएगा और प्रैक्टिस से आएगा। जितना ज़्यादा आप इसके साथ इंडल्ज रहेंगे उतना ज़्यादा। नेक्स्ट है देखिए, निम्न शब्दों में तत्सम शब्द नहीं है। तो तत्सम शब्द हम सब लोग जानते हैं, तत् धन सम, ठीक है, उसके समान मतलब संस्कृत के ऐसे शब्द जो हिंदी में एज इट इज प्रयोग किए गए हों उन्हें हम क्या कहते हैं, तत्सम शब्द कहते हैं। तो यहाँ पर अवकाश, हस्त हम सब लोग जानते हैं ये क्या है, संस्कृत के शब्द हैं, विद्यार्थी भी संस्कृत का ही है। दही ये जो है आपका तत्सम नहीं बल्कि तद्भव है, किससे निकला है ये, दधि से निकला है। दधि, दधि का मतलब हुआ दही, ठीक है। और कई बार आपको ऐसा भी प्रश्न पूछा जाता है, देखना दही किस प्रकार का शब्द है, तो दही जो है आपका ये पुल्लिंग शब्द है, ना कि स्त्रीलिंग है। जैसे एक ये वाक्य कई बार पूछा जाता है दही खट्टा है, तो कुछ लोग जो है दही खट्टी कर देते हैं, तो यहाँ पर ये चीज़ आपने नहीं करना है। दही क्या है, पुल्लिंग रहेगा और ये खट्टा होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राममार्गी शाखा के प्रवर्तक कवि का नाम क्या है। तो एक बार फिर से देखिए यहाँ पर अब लिटरेचर वाला जो पोर्शन है वो आपके बीच में आ गया है। तो यहाँ पर देखिए इन सब में से जो इंपॉर्टेंट नाम है यहाँ पर वो है तुलसीदास, जो राममार्गी शाखा के प्रवर्तक कवि माने जाते हैं। नेक्स्ट यहाँ प्रश्न एक पूछा गया है जो आपका पारिभाषिक शब्दों से पूछा गया है। तो यहाँ पर ग्रांट जो शब्द है इसका जो परिभाषिक शब्द क्या हो सकता है हिंदी, तो वो आपको याद रखना है अनुदान, ठीक है।
अनुदान, ठीक है। तो इसको आपने याद रखना है, देखना इंपॉर्टेंट शब्द है ये वाला भी पूछ पूछते रहते हैं। हालांकि अब इस तरीके के प्रश्न आपको नहीं पूछा जाता, हालांकि एक आधा ही प्रश्न रखा गया है, लेकिन पहले जो है इस तरीके के प्रश्न भी आपको इसमें रहते थे। अनल और अनिल क्रमशः क्या हैं? तो पहली चीज़ तो आपको याद रखना है, इनको हम कहते हैं शब्द युगम। जो इस तरीके के शब्द हैं, देखिए शब्द युगम मतलब शब्दों का ऐसा जोड़ा जो उच्चारित करने में थोड़ा सा सिमिलर जैसा है, लेकिन उसके अर्थ जो हैं वो क्या हैं, वो भिन्न रहते हैं। और इसका अर्थ भी आपको क्रमशः लिखा है, देखिए रिस्पेक्टिवली आपको ऐसे ही इसको लिखना है। पहले जो दिया है पहले उसका अर्थ बताना है और दूसरे नंबर पर जो शब्द है दूसरे नंबर पर उसका अर्थ आपको बताना है। तो ये चीज़ आपने गलत नहीं करनी है, देखना इसका विशेष ध्यान यहाँ पर रखना है। देखिए जैसे अगर सी होता वैसे अनल और अनिल आ, उल्टा कर दिया ना, वायु और अग्नि, वायु ही हवा को कहते हैं, तो यहाँ पर ये नहीं होना था, अग्नि पहले है, अनल क्या है, आग होता है, ठीक है। चलिए आपके लिए हमें यहाँ से मैं एक प्रश्न छोड़ता हूँ, अनल का कवि किसे कहते हैं या अनल कवि किसे कहा जाता है, ये प्रश्न आपके लिए है, आप कमेंट सेक्शन में जाकर इसका आंसर कर सकते हैं, ठीक है। तो आग और हवा, अनिल क्या है, हवा, ठीक है। तो ये चीज़ आपको यहाँ पर याद रखनी है, इसको हम क्या कहते हैं, शब्द युगम कहते हैं, ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। नीरद का उचित पर्यायवाची छांटें। देखिए पर्यायवाची बहुत सारे प्रश्न, मतलब पांच सात प्रश्न तो हमने इनमें से इतने देख लिए जो आपको क्या है, या तो पर्यायवाची आए हैं या समानार्थक आए हैं या कुछ और चीज़ें पूछी गई हैं। तो यहाँ पर सिंपली आपको याद रखना कि इसका मतलब क्या था, बादल है, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान में रखें। देखिए नीरद का मतलब क्या होता, बादल, ओके। चलिए नेक्स्ट है पच्चीस वर्ष पूर्ण करने पर होने वाला जो उत्सव, ये तो आसान सा था, इसको आप सब लोग जानते हैं, उसको रजत जयंती कहते हैं। पचास वर्ष का जो स्वर्ण जयंती रहेगी आपकी, ठीक है, पचास पर क्या हो जाएगा, स्वर्ण जयंती हो जाएगा। अनुस्वार जो प्रयुक्त शब्द छांटना है, तो यहाँ पर कुछ भी नहीं करना था हमें, खाली अनुस्वार युक्त जो शब्द है देखिए वो अनुस्वार कहाँ पर लगी है, बिंदी मतलब वो गंगा के ऊपर लगी है, हालांकि ड के नीचे भी है, तो अड़ के नीचे इसका मतलब क्या है, यहाँ पर आपका नुक्ता है जिसको हम द्विगुण व्यंजन कहते हैं। देखना ये अनुस्वार नहीं है, ये कुछ और है, ठीक है। उपसर्ग एवं प्रत्यय के योग से बनी उचित शब्द का चयन कीजिए। देखिए ऐसा शब्द जहां पर आपका उपसर्ग भी है और प्रत्यय भी है, ईमानदार, ठीक है। जैसे यहाँ पर दार क्या लगा हुआ है, प्रत्यय है, और ई क्या है यहाँ पर आपका उपसर्ग है, मान क्या है आपका मूल शब्द है। तो प्रत्यय और उपसर्ग जो है वो मूल शब्द के अंत में और शुरुआत में ही लगते हैं। जो शुरुआत में लग जाए वो हमारा उपसर्ग है, और ऐसा शब्दांश जो बाद में जुड़कर उसके अर्थ में परिवर्तन कर दे उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम प्रत्यय कहते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें यहाँ पर आपको ध्यान रखनी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि ग्राम लक्ष्मी निबंध के लेखक कौन थे, तो ये थे विनोबा भावे। इसको भी आप थोड़ा सा याद रखें कि इस तरीके के डायरेक्ट क्वेश्चन आपको पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो इसको भी आपको याद रखना है। आर्यों के बारे में हमें किस धर्म पुस्तक से जानकारी मिलती है, तो आर्यों का जो पता चलता है देखिए वो ऋग्वेद से चलता है। जबकि भगवत गीता में आपको याद रखना है कि ये जो भक्ति का आधार इसको माना जाता है, देखना श्रीमद् भागवत को।
भगवत गीता में सातवें से लेकर के बारहवें जो अध्याय रहे हैं वो भक्ति से संबंधित ही रहे हैं और ये पौराणिक ग्रंथ माने जाते हैं। इन चीज़ों को आपने याद रखना है। साथ ही साथ रामायण भी इसी तरीके की रचना रही है एंड वाल्मीकि और जो इसके रचयिता रहे। फिर इसके बाद महाभारत वेद व्यास के द्वारा लिखी गई है, ये भी आपका क्या है, इससे संबंधित पुस्तक ही रही है जो आपकी पौराणिक किताबें। ठीक है, तो इनको आपने यहाँ ध्यान रखना है। इनमें से महाप्राण ध्वनियों को छांटना है। देखिए अल्प प्राण महाप्राण, सिंपल सी चीज़ें देखना। अल्प प्राण मतलब जिनमें कम प्राणवायु का प्रयोग करना पड़े और महाप्राण जिनमें ज़्यादा महा जो प्राणवायु लगे। तो एक तीन का ये रहता है, देखना एक और तीन क्या है आपके, वो अल्प प्राण है, एक तीन पाँच और दो और चार प्रत्येक वर्ग का पहला, तीसरा और जो पंचम वर्ण रहता है उसको हम अल्प प्राण कहते हैं। दूसरा और चौथा जो वर्ण रहता है उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम महाप्राण कहते हैं। जैसे हिंदी वर्णमाला में कितने वर्ग हैं ये आप मुझे कमेंट सेक्शन जाकर बता सकते हैं कि प्रत्येक वर्ग में, जैसे हमने मैंने बात की कि प्रत्येक वर्ग का पहला, तीसरा और पांचवा वर्ण, तो आपने बताना है कि कितने वर्ग हैं हिंदी वर्णमाला में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर उपसर्ग किसे कहते हैं, तो ये प्रश्न हमने अभी देख लिया थोड़ी देर पहले ही, तो इसमें मैं समझता हूँ आपको बताने की जरूरत ही नहीं है। जो शब्दों के अर्थ में परिवर्तन करते हैं, नहीं। जो शब्दों के बीच में जुड़कर अर्थ में, नहीं, ऐसा भी नहीं होता है। जो शब्दों के अंत में जोड़कर विशेषता लाते हैं तो उपसर्ग नहीं होता, वो वो प्रत्यय होता है। तो इनमें से कोई नहीं, मतलब उपसर्ग कब लग जाता है, पहले लग जाता है, शब्द के आगे जुड़ जाता है। जो क्या कहता है कि ऐसे शब्दांश जो शब्द के शुरुआत में जुड़कर उसके अर्थ में परिवर्तन कर दे या उसके अर्थ में कुछ विशेषता लाए, वो क्या कहलाते हैं, वो ही हमारा उपसर्ग कहलाता है। अवगुण शब्द में कौन सा उपसर्ग, देखिए उपसर्ग से ही प्रश्न पूछा गया एक बार फिर से, जो पहले लग गया हो। गुण मूल शब्द है, गुण के पहले क्या जुड़ गया है, अब जुड़ गया है, तो अब गुण इसमें क्या हो जाएगा, अब इसमें उपसर्ग हो जाएगा। ठीक है, तो सिंपल सा प्रश्न है ये वाला भी। फिर एक बार फिर से आपको दूसरी तरफ ले गए हैं, देखिए यहाँ पर आपका जो लिटरेचर तरफ की तरफ, तो यहाँ पर आप इस क्वेश्चन में देखेंगे थोड़े से ज़्यादा प्रश्न आपको अभी व्याकरण से लग रहे हैं और वो ज़्यादा मुश्किल भी नहीं है, बहुत आसान से प्रश्न है। अंधेरे बंद कमरे नामक उपन्यास के रचनाकार का नाम आपको बताना है। तो अंधेरे बंद कमरे नामक उपन्यास के जो रचनाकार हैं ये मोहन राकेश हैं। हालांकि आपको याद रखना है कि मोहन राकेश को ज़्यादा प्रसिद्धि जो एक नाटककार के रूप में मिली है और इनका जो आधे अधूरे नाटक है वो बहुत ही प्रसिद्ध नाटक है। आषाढ़ का एक दिन, लहरों के राजहंस, ये नाटक भी इन्हीं के ही हैं, इनको आपने ध्यान में रखना है। लेकिन अंधेरे बंद कमरे, ना आने वाला कल, ऐसे कुछ एक अन्य इनके उपन्यास रहे हैं, उनको भी आपने ध्यान में रखना है। इसके अलावा इसने एकांकी भी लिखी थी, अंडे के छिलके, है ना, बहुत बड़ा सवाल, ये इंपॉर्टेंट है देखना, उन उनमें भी इन्होंने लिखा। और इसकी एक कहानी आती है मोहन राकेश की बड़ी प्रसिद्ध, जो मलबे का मालिक रही है, जिस पर हीना नामक मूवी भी बनी है, जो आप सब लोगों ने आई थिंक देखी भी होगी, जो ऋषि कपूर की मूवी है हीना, ठीक है, उसको आपने देखना है, उसको नहीं देखना है मूवी को, मतलब मोहन राकेश के बारे में आपने पढ़ना है। चलिए, तो यहाँ पर प्रेमचंद आ गया हो गया, श्री राम शुक्ल हो गया एंड जयशंकर प्रसाद। जयशंकर प्रसाद के तीन ही उपन्यास है, कंकाल, तितली, इरावती। इरावती इनका अधूरा छूट गया था इनसे, ये भी आपको ध्यान रखना है। श्रीलाल शुक्ल, राग दरबारी, बड़ा फेमस उपन्यास है इनका देखना, जो इनका बहुत महत्वपूर्ण उपन्यास उसको पूछा जाता है देखना, तो वो भी आपको ध्यान रखना है। प्रेमचंद के तो आपको खैर गोदान इनका इंपॉर्टेंट है, बाकी चीज़ें आप साथ साथ पढ़ते रहिए। गबन हो गया है ना, कर्मभूमि हो गया, रंगभूमि हो गया, कायाकल्प हो गया, निर्मला हो गया, तो वो भी कई बार पूछे जाते हैं। नेक्स्ट प्रश्न आया यहाँ पर रखा गया, देखिए कश्मीर सुषमा कविता के रचनाकार कौन रहे हैं, तो ये श्रीधर पाठक हैं। श्रीधर पाठक जो देखिए स्वच्छंदतावाद का प्रथम कवि इन्हें कहा जाता है हिंदी में, और ये बात भी आपको ध्यान रखनी है। स्वच्छंदतावाद के दूसरे और तीसरे रचनाकार कौन रहे द्विवेदी युग में, ये भी आपको याद रखना है, क्योंकि श्रीधर पाठक क्या रहे, द्विवेदी युग के रचनाकार भी रहे हैं, तो इस चीज़ को भी आप याद रखिए। और चलिए दूसरा प्रश्न मैंने आपको कर दिया है कि दूसरा और तीसरा जो स्वच्छंदतावाद का लेखक है वो कौन कौन रहे हैं। हरिऔध भी इसमें ही रहे देखना, द्विवेदी युगीन रचनाकारों में रहते हैं, इन्हें हम कवि सम्राट के नाम से जानते हैं, तो ये चीज़ आपको याद रखना है, ठीक है। जयशंकर प्रसाद सुंगनी साहू परिवार में इनका जन्म हुआ था और ये कलाधर के उपनाम से फेमस रहे। सुमित्रा नंदन पंत प्रकृति का सुकुमार कवि, और इसके साथ ही साथ आपको याद रखना है कि पंत को हम क्या कहते हैं, अप्सरा लोक का कवि भी कहते हैं, और संवेदनशील इंद्रिय बोध का कवि भी सुमित्रा नंदन पंत को ही कहा जाता है। इनका जो मूल नाम रहा वो रहा गोसाई दत्त, इसको भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर लिखा है, देखिए संधि के पश्चात शुद्ध शब्द चुने उच्चारण का, तो उच्चारण का जो सही संधि होती है देखिए उत धन चारण, उत प्लस चारण। देखिए इसका एक नियम होता है कि त के बाद यदि क्या आए, च आ जाए, तो क्या हो जाता है हमारा जो त है वो च में ही तब्दील हो जाता है। देखिए कोई भी परिवर्तन कुछ नहीं होगा, सिंपली हमने त की जगह क्या कर देना है, वैसा आधा हलंत है ना तो हमने आधा ही कर देना। यहाँ पर एक चीज़ ये ध्यान रखनी है आपको, मान लीजिए यहाँ पर आपको अगर ऐसे होता उत प्लस चारण, तब क्यों, तब ये क्यों नहीं होना था, क्योंकि यहाँ पर अभी अ की ध्वनि थी, ठीक है। जब तक हम इसको हलंत नहीं कर लेते तब तक समझिए इसमें क्या है, इसमें स्वर रहेगा, तो इसलिए इसको व्यंजन संधि बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसको हलंत करना पड़ेगा। कई बार ये छोटी सी मिस्टेक हो जाती है, तो इसका भी आपको ध्यान रखना है। ओके, तो उत प्लस चारण इज इक्वल टू उच्चारण, ये हो जाएगा इसका सही, ठीक है। इसको आपने ध्यान रखना है, देखना गलती यहाँ पर नहीं होनी चाहिए, बहुत आसान है। और मैंने आपको पहले भी बताया है कि आपको YouTube पर संधि के ऊपर कंप्लीट लेक्चर मिल जाएगा, उसको आप देख लीजिए एक बार। भाषा के प्रवाह का संयम क्या कहलाता है, देखिए भाषा का जो प्रवाह है उसके संयम को क्या कहा जाता है, तो यहाँ पर आपको सिंपली याद रखना है, उसको हम कहते हैं छंद। अलंकार आपको पता ही है सबको, जिसमें से कोई शब्द के आधार पर, अर्थ के आधार पर या शब्द और अर्थ दोनों के आधार पर चमत्कार उत्पन्न हो जाए तो वहाँ पर क्या रहता है, हमारा अलंकार रहता है। रस का मतलब क्या है, जो इसको हम ब्रह्म आनंद भी कहते हैं, मतलब कविता को पढ़ने के पश्चात या नाटक को देखने के पश्चात हमें, या फिर किसी भी साहित्य को पढ़ने के पश्चात जो हमें आनंद की प्राप्ति होती है उसे ही क्या कहा जाता है, रस कहा जाता है। शब्द शक्ति आप सब लोग जानते हैं कि शब्दों के द्वारा जो हमें अर्थ की प्रतीति रहती है, ठीक है। सिंपल सी चीज़ें देखना, ये बात आपको यहाँ पर याद रखनी है। छंद जिसका मतलब क्या होता है, आह्लादित करना होता है या प्रसन्नचित्त करना रहता है, तो ये चीज़ भी आप ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट एक बार फिर से सर्वनाम से संबंधित यहाँ पर प्रश्न पूछा गया है, देखिए संबंधवाचक सर्वनाम, तो यहाँ पर जो लोग, ठीक है, संबंधवाचक सर्वनाम, तो ये आपको यहाँ पर याद रखना है। जैसे कुछ, ये आपका अनिश्चयवाचक सर्वनाम है, देखना कुछ और कोई किसमें आता है, अनिश्चयवाचक सर्वनाम में ये दोनों चीजें आएंगी यहाँ पर। जैसे कुछ, अब निश्चित नहीं है कि कितना है या कौन क्या है, ठीक है, तो कुछ है। जैसे कोई आदमी आ रहा है, अब निश्चित नहीं है कि कौन आ रहा है, ठीक है, तो ये चीज़ भी आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि ये क्या है, आपके अनिश्चयवाचक सर्वनाम है। जैसे वह है देखिए, तो वहाँ पर वो निश्चित है, ठीक है, जैसे वह लिखा गया है यहाँ पर, सिंपल सी वह लड़का, एक निश्चित है कि आपको ये दे दिया गया है। जैसे वह, यह इत्यादि, ये क्या रहेंगे हमारे, ये रहेंगे आपका जो निश्चयवाचक सर्वनाम के अंतर्गत। सर्वनाम के कितने भेद हैं ये मैंने पहले ही आपको बता दिया, तो इस चीज़ को भी आपने थोड़ा सा ध्यान रखना है। देखना कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है, यहाँ पर आसान सा है। और बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो कहते हैं कि वो अपनी रिकॉर्डेड या ये अपनी लाइव क्लासेस जो हमारी चल रही हैं उनको वो अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, तो आप जो है यूट्यूब में भी देख सकते हैं। यूट्यूब में भी आपको बहुत सारा मटेरियल जो है मिल जाएगा। बहुत आसान सी चीज़ें, सिंपल सी चीज़ें इसमें पूछी जा रही हैं, तो कोई ज़्यादा मुश्किल वाली बात मैं समझता हूँ इसमें नहीं होने वाली है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर रखा गया है, देखिए अमीर खुसरो का वास्तविक नाम क्या था? इनका पूरा नाम था अबुल हसन, सॉरी वास्तविक नाम अबुल हसन, और कंप्लीट नाम अगर पूछा जाए अबुल हसन यमीनुद्दीन अमीन अमीर खुसरो, अबुल हसन यमीनुद्दीन अमीर खुसरो। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है, इनके बारे में देखना। अमीर खुसरो हिंदी के आदि कवि इनको कहा जाता है, खड़ी बोली हिंदी का आदि कवि, और आदिकाल में मनोरंजनपूर्ण साहित्य लिखने वाले जो लेखक रहे ये रहे अमीर खुसरो, जिनके पिता का नाम था निजामुद्दीन औलिया। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है देखना, जिन पर इन्होंने पंक्ति भी कही थी कि गोरी सोवे सेज पर, मुख पर डारे केस, चल खुसरो घर आपने रैन भई चहुं देश। और ये वाली पंक्ति हमेशा यहाँ तक पूछी जाती है, गोरी सोवे सेज पर मुख पर डारे केस पंक्ति किसकी है? तो ये आपको ध्यान रखना है कि अमीर खुसरो की ही पंक्ति रही है। और अमीर खुसरो की जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो कौन सी बात रही, ये आपको याद रखना है कि इन्होंने खालिक बारी नामक रचना की थी, जिसमें इन्होंने तीस बार जो है हिंदवी शब्द का इस्तेमाल किया और पांच बार हिंदी शब्द का इस्तेमाल भी इन्होंने ही किया था। ठीक है, तो ये चीज़ यहाँ पर आपको ध्यान रखना है। ब्राचीड़ से किस भारतीय आर्य भाषा का उदय नहीं हुआ है? तो इनमें से कोई भी नहीं हुई। ठीक है, सिंपल सी बात ये आपको याद रखनी है इनसे जो आपका ब्राचीड़ अपभ्रंश रहा है। नेक्स्ट आता है यहाँ पर पंचतंत्र का अनुवाद किस फारसी बादशाह के कवि ने किया था? तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, देखिए जो पंचतंत्र है, पंचतंत्र एक रचना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जब हम हिंदी के विकासक्रम की बात करते हैं देखना, तो वहां पर इसका जिक्र जरूर आता है। तो पंचतंत्र, इसकी भाषा जो थी वो संस्कृत थी, जिसको ज़बान हिंदी कहा जाता था। न सिर्फ संस्कृत को ही ज़बान हिंदी कहा जाता था, बल्कि उस वक्त जितनी भी भारतीय भाषाएं रही हैं, चाहे वो संस्कृत हो, पाली हो, प्राकृत हो, अपभ्रंश हो, उन सबको क्या नाम दिया गया था, ज़बान हिंदी नाम दिया गया था। और यहाँ पर पूछ रहे हैं कि इसका अनुवाद किस फारसी बादशाह के कवि ने किया था। तो देखिए फारसी जो बादशाह रहे वो थे नौशे खां।
नौशेरवां है कई जगह इसका नाम, कई जगह नौशे खां है, तो आपको ये याद रखना है। तो इसके दरबारी कवि का नाम था बजरोया, ठीक है, बजरोया। तो इसने कलीला और दिमना शीर्षक से इसका अनुवाद किया था, ठीक है। कई बार ये भी आपको पूछा जा सकता था कि किस शीर्षक से इसका अनुवाद किया गया है, कलीला व दिमना, ठीक है, आधा म ना, इस तरीके से आपको ये याद रखना है। देखना इंपॉर्टेंट प्रश्न है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये वाला प्रश्न, इसको आप जरूर याद रखें कि पंचतंत्र का अनुवाद किस फारसी भाषा के कवि ने किया था। नौशे खां के दरबारी कवि बजरोया ने कलीला और दिमना शीर्षक से इसका अनुवाद किया था। कई बार ऐसा पूछा जाता है कि पंचतंत्र से जो अनुवाद किया गया है पंचतंत्र में कौन सी भाषा रही है, तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि इसमें रही हमारी संस्कृत, जिसे क्या नाम दिया गया उस वक्त, उसे दिया गया जुबान हिंदी, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पर आपको ध्यान रखनी है। तो ये थे आज के थर्टी क्वेश्चंस, इनको हमने डिस्कस कर लिया है। नेक्स्ट थर्टी क्वेश्चंस हम अगले भाग में करेंगे। हमारा प्रयास आपको कैसा लगा ये आपको कमेंट सेक्शन में जाकर जरूर बताना है। तो फिर मुलाकात होगी अगले तीस प्रश्नों के साथ, तो तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत, शुक्रिया।